पोख राम पर्मारंदपूर पंचाइट के वाजचार इस्तीत राम जान की ठाकुर बारी में 11 दिवस्य स्रीमत भागवत कथा ज्यान यग को लेकर सुकुरवार को 111 कन्याओं के द्वारा कल सुभायात्रा निकाली गई वैदिक मंतरचार के साथ यग अस्तल से निकल कर गोपालिक टोला है सीत सुरसव नदी में जल भरकर पुन यग अस्तल के लिए प्रस्थान किया इस दोरान ढोल नगारे गाने बजाने के साथ सैक्रों की संख्या में सरदालू सामिल थे पोख राम छे का टोला सकुआ तिलकोरा होते हुए लगबग 5 किलो मीटर कलस सुभायात्रा निकाली गई कलस यात्रा के मार्ग में साफ सफाई लोगों में काफी उत्सा और ग्रामिनों की आपती सयोग दिख रही थी आचार विनोदानन्द जी और आचार राम रेखा बाबा के दो आराब भागवत कथा एवं राम कथा वाचन किया जाएगा आचार विनोदानन्द ने कहा कि भागवत कथा समाज को नई दिसा परदान करता है समाधिक कुरुतिया आपसी मत भेद दूर होती है यह को लेकर गाव का महाल भक्ति में बना हुआ है बिनोदानन्द आचार्जे ने यहां गाव गाव जाकर के जो यहां समाज में भयंकर कुरिती फैल रहा है और बिमारिया फैल रही है इन सब को दूर करने के लिए हम लोगों ने मंगल में कामना के लिए देश के हित में जंता जनार्दन जो भिखर रहा है हिंदू राष्ट बिखर रहा है उस हिंदू तत्व को एक जूट होकर के श्री माद भागवत कथा का आयोजन रखा किया है